नमस्कार दोस्तों, आशा करता हूँ आप सब अच्छे होंगे। दोस्तों, जब भी हम कोई लोन लेने जाते हैं, किसी भी तरह का लोन है, होम लोन, कार लोन, तो जो सबसे पहला हमारा सवाल होता है बैंक से या फाइनेंस कंपनी से, वो ये होता है कि भाई साहब इसमें जो रेट of intrest क्या लगाया गया है। और बहुत से लोग मुझे मिलते हैं या कॉल करके पूछते हैं कि भाई साहब लोन तो हमने अप्लाई किया था और जब अप्लाई किया तो और कुछ बताया गया, दिखाया कुछ और गया और लास्ट में फाइनली लगाया कुछ और रेट गया है, तो हमें तो समझ में नहीं आता। तो इस वीडियो में मैं आपको एक तरीका बताऊंगा जिसमें आप एक minute में आप पता कर सकते हैं कि एक्चुअल जो है रेट of intrest आपको क्या लगने वाला है या लगाया गया है। और बहुत ही सिंपल सा तरीका है, कोई ज़्यादा आपको पढ़ाई लिखाई अपना एजुकेटेड होने की ज़रूरत नहीं है कि आपको कंप्यूटर चलाना आना चाहिए, हिसाब करना आना चाहिए। तो बिल्कुल सिंपल तरीका एक minute में आप कर सकते हैं, वो भी अपने मोबाइल से। और पाँच minute का ये वीडियो हो सकता है दोस्तों आपके हज़ारों रुपए बचा सकता है। तो ये वीडियो दोस्तों अंत तक ज़रूर देखिए। सबसे पहले दोस्तों इसको देखिए, ये जो मैंने फाइनेंस करवाया था ये लगभग 2014 में, और ये जो मैंने अमाउंट फाइनेंस करवाई थी आप देख सकते हैं लगभग पाँच लाख रुपए, और ये रीफाइनेंस करवाई थी एक पुरानी गाड़ी में। और इसमें देखिए इंटरेस्ट, रेट of intrest क्या लिखा, फ्लैट रेट दस पॉइंट बहत्तर पर देखिए यहाँ क्या लिखा हुआ, rate of I R R, rate of interest I R R बाईस पॉइंट ज़ीरो चार। तो इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब हो गया इंटरनल रिटर्न रेट। मतलब मुझे तो देखिए जब मैंने ये फाइनेंस कराया था मुझे बताया गया था कि आपका नौ परसेंट आपका इंटरेस्ट ऑफ रेट लगेगा, लेकिन जब इसमें देखा तो दस पॉइंट बहत्तर है, लेकिन यहाँ ऊपर में बाईस पॉइंट चार दिखा रहा। तो एक्चुअल जो मुझे इंटरेस्ट रेट लगा वो ये लगा था। उस टाइम इंटरेस्ट रेट थोड़ा ज़्यादा होता था, अभी थोड़ा कम हो गया है, एक दो परसेंट अभी आपको कम लगेगा। तो ये इंटरेस्ट ऑफ रेट मुझे ज़्यादा लगा, और ये इसलिए लगा क्योंकि ये जो इंस्टॉलमेंट है बड़ी छोटी है। जैसे इधर आप देख रहे हैं यहाँ उन्नीस पाँच सौ की पर मंथ की इंस्टॉलमेंट है शुरुआती दिनों में, और उसके बाद देखिए यहाँ पर ये आ गई है नौ हज़ार की, और लास्ट वाली जो इंस्टॉलमेंट है ये छः हज़ार की है। तो इसमें आप देखिए जो इंटरेस्ट, देखिए जब आपकी इंस्टॉलमेंट जाती है तो पहले इंस्टॉलमेंट में आपका देखिए प्रिंसिपल कितना गया, दस हज़ार दो सौ उन्नीस रुपये, और इंटरेस्ट गया नौ हज़ार दो सौ अस्सी रुपये। तो इंटरेस्ट काफ़ी जाता है और प्रिंसिपल जो मूल है वो उतना नहीं आपका जाता है। तो देखिए आप बारहवीं इंस्टॉलमेंट में आप देखिए, देखिए इंटरेस्ट सात हज़ार रुपये गया और इंस्टॉलमेंट उतनी ही है साढ़े उन्नीस की, और आपका जो है मूल देखिए बारह। इसी के बाद आप आ जाइए दो साल बाद देखिए तो जो आपका जो मूल है पंद्रह पाँच सौ गया और इंटरेस्ट कम हो गया, देखिए तीन हज़ार नौ सौ छियासठ रुपये रह गया। तो इसी तरह लास्ट में आते आते देखिए जो लास्ट वाले इंस्टॉलमेंट के ऊपर की हम देखें तो लास्ट वाली में देखिए आप इंटरेस्ट एक सौ दस रुपये और जो प्रिंसिपल है छः हज़ार छप्पन रुपये, छः हज़ार एक सौ सड़सठ की जो लास्ट वाली इंस्टॉलमेंट थी। तो दोस्तों ये जो है जितना भी आपका जब भी लोन होता है, जो भी इंटरेस्ट वगैरह लगता है, तो सबसे पहले आपका मूल कम जाता है, इंटरेस्ट जो है वो ज़्यादा जाता है। और ये जो फ्लैट है और ये जो आईआरआर है जहाँ हम रिड्यूसिंग में कह लेते हैं, तो इसका हम डिफरेंस निकालना मैं अभी आपको सिखाता हूँ कैसे निकालते हैं। एक मिनट का काम है, चलिए मैं वो भी आपको बता देता हूँ। सबसे पहले हम फ्लैट अपना जो है रिटर्न निकालेंगे। ये कैलकुलेटर जो सिंपल कैलकुलेटर वो मैं खोलता हूँ। तो मान लीजिए हमने 10 लाख रुपए जो है लोन लेना है और हमें बताया गया सात परसेंट फ्लैट में इंटरेस्ट रेट, तो सात परसेंट मतलब हो गया कि सात हज़ार रुपये एक लाख पर, और दस लाख हमने लेना तो हम इसे दस से मल्टीप्लाई कर देंगे तो सत्तर हज़ार रुपये जो आपका निकल के आएगा एक साल का ब्याज। और हमें मान लीजिए चार साल के लिए लेना है तो चार साल के लिए हम इसको अब चार से गुना कर देंगे, दो लाख अस्सी हज़ार रुपये हमें जो है इंटरेस्ट पड़ेगा। अब इसमें हम जो अपना मूल है दस लाख वो जोड़ करके उसको जितनी भी इंस्टॉलमेंट बैठेगी चार साल की फोर्टी सेवन या फोर्टी एट जो भी है तो उससे डिवाइड कर देंगे। ये था दोस्तों एक फार्मूला। अब आपको मैं सिंपल बताता हूँ, ये फ्लैट में हो गया। अब आप अब इसको एक्चुअल निकालना है रिड्यूसिंग में कितना आ रहा है इंटरेस्ट, तो वो भी एक सिंपल तरीका, आप प्ले स्टोर में जाएंगे, जो गूगल का प्ले स्टोर होता है दोस्तों ये वाला, तो इसमें जाके एक फाइनेंशियल कैलकुलेटर होता है इस तरह का, तो वो कैलकुलेटर आप लोड कर लेंगे दोस्तों, ठीक है। वो कैलकुलेटर आपने लोड कर लिया तो इसमें बहुत सी चीज़ें हैं। देखिए बैंक में क्या लोन है, क्या डिपॉजिट में रिटर्न मिलता है, पोस्ट ऑफिस का है, म्यूचुअल फंड है, रिटायरमेंट की कोई स्कीम है सरकारी, टैक्स का जो प्लान है, इंश्योरेंस वगैरह, बहुत चीज़ें हैं। तो हमें तो लोन वाला देखना है। तो ये जो सबसे ऊपर आ रहा ऑप्शन है लोन, बेसिक लोन, इसको हम टच करेंगे। तो यहाँ देखिए, यहाँ जो भी चीज़ें दी हुई है हमें यहाँ भरनी है। तो यहाँ मैंने अब लिखा दस लाख, वैसा ही हम एग्जांपल लेते हैं दस लाख वाला ही। और यहाँ देखिए, ठीक है, अब मान लीजिए हमने वहाँ सात परसेंट पकड़ा था, तो यहाँ हम पकड़ेंगे बारह परसेंट रिटर्न और यहाँ लिखेंगे ईयर लिखना है। इसको मंथ में भी आप कन्वर्ट कर सकते हैं, लेकिन ईयर में ही हमने वहाँ कैलकुलेट किया, तो यहाँ भी ईयर में ही कैलकुलेट करेंगे। चार साल हमने कर दिया और इसको अब कैलकुलेट करेंगे। वहाँ आपका इंटरेस्ट आ रहा था दो लाख अस्सी हज़ार, तो यहाँ आ रहा है दो लाख चौंसठ हज़ार रुपये। तो इसका मतलब ये बारह परसेंट से ऊपर बैठ रहा है, तो इसको हम थोड़ा सा बढ़ाएंगे। मैंने वैसे पहले कैलकुलेट करके रखा हुआ, इसीलिए आपको डायरेक्ट ले चलता हूँ दो पॉइंट आठ पे, ठीक है। दो पॉइंट आठ पे कैलकुलेट करूँगा तो देखिए दो लाख बिरासी हज़ार आ गया।
इसको कर देता हूँ बारह पॉइंट सात। देखिए दो लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ चौरासी, मतलब आपका जो वहाँ रेट of intrest जो आपको सात बताया फ्लैट फ्लैट में, वो एक्चुअल है बारह पॉइंट सात परसेंट। और इसका आप रिपोर्ट भी देख सकते हैं। देखिए दोस्तों, ये रिपोर्ट है कि कितना आपका पहले साल में आपका जो प्रिंसिपल जाएगा, उसके बाद आपका इंटरेस्ट कितना जाएगा। इसको आप महीने दर महीने जैसी मैंने आपको दिखाया था एग्जांपल, वैसे भी देख सकते हैं कि पहले महीने देखिए आपका जो है प्रिंसिपल गया सोलह हज़ार पंचानवे रुपया, इंटरेस्ट गया दस हज़ार पाँच सौ तिरासी, ऐसे करते करते आपका देखिए सब महीने दूसरा साल, तीसरा साल, ये चौथा साल, चौथे साल में देखिए आपका प्रिंसिपल गया छब्बीस हज़ार तीन सौ निन्यानवे रुपये और आपका जो है दो सौ उनासी रुपये इसका इंटरेस्ट बैठा। इसमें आपको ये भी पता चल जाता है कि आपकी इंस्टॉलमेंट कितनी बैठेगी, वो भी पता लगा लग जाता है। अब इन दोनों को मिला दीजिए तो वो आपकी इंस्टॉलमेंट हो गई। और बहुत सिंपल सा तरीका है दोस्तों। इसमें देखिए यहाँ लिखा हुआ है आपका ये ग्रीन वाला है, ये प्रिंसिपल है, ये जो ग्रीन वाला है, तो इसका मतलब आपका ये जो मूल है ये अठहत्तर पॉइंट नौ परसेंट है, देखिए नीचे लिखा हुआ है। और आपका जो इंटरेस्ट लगा वो इक्कीस पॉइंट इक्यानवे परसेंट है। ऐसे आप बहुत ही सिंपल और आसान तरीके से दोस्तों अपना जो है कोई भी लोन है, किसी भी तरह का लोन है, ज़रूरी नहीं है कि auto loan ही हो, किसी भी तरह का लोन है तो उसकी जो आप रिपोर्ट तुरंत निकाल सकते हैं, आपको पता चल जाएगा कितनी इंस्टॉलमेंट है, क्या है, नहीं है।
तो दोस्तों ये वीडियो आपको कैसा लगा, इससे क्या आपकी कोई जानकारी बढ़ी है तो कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिएगा और वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो ज़रूर कर लें दोस्तों। फिर मिलेंगे नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।
Audio Jungle.